स्वागत है आपका current affair with Akarsh में। आज की यानी 3 December 2023 के current affair को जानेंगे। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन पर। Question number one, welcome to paradise पुस्तक की लेखक कौन है? सही आंसर है option number C, Twinkle Khanna. Welcome to paradise की लेखक ट्विंकल खन्ना है। हाल ही में इन्होंने अपनी पुस्तक को लॉन्च किया है और ये लॉन्चिंग के समय की तस्वीर है। क्वेश्चन नंबर टू, भारत की जीडीपी चालू वित्तीय वर्ष 2023-24 की दूसरी तिमाही में कितने प्रतिशत रही? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सात दशमलव छह प्रतिशत। भारत की जीडीपी चालू वित्तीय वर्ष 2023-24 की दूसरी तिमाही में सात दशमलव छह प्रतिशत रही, जबकि पहली तिमाही में ये सात दशमलव आठ प्रतिशत थी। क्वेश्चन नंबर थ्री, भारत की पहली महिला aide de camp Manisha Padhi बनी, इनका संबंध किस राज्य से है? सही आंसर है option number B, Orissa. Bharat की पहली महिला aide de camp Manisha Padhi का संबंध उड़ीसा राज्य से है। क्वेश्चन नंबर फोर, फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार किस भारतीय नागरिक को मिला? सही आंसर है option number A, V R Lalithambika. V R Lalithambika France का सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित की गई हैं। ये इसरो के मानव अंतरिक्ष उड़ान कार्यक्रम निदेशालय की पूर्व निदेशक हैं और इनकी तस्वीर। क्वेश्चन नंबर फाइव, चीन से मुकाबले के लिए भारत ने एक नए एयरक्राफ्ट कैरियर के लिए कितना बजट रखा? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पांच अरब डॉलर। भारत ने चीन से मुकाबले के लिए एक नए एयरक्राफ्ट कैरियर के लिए पांच अरब डॉलर का बजट रखा और ये एयर, एक एयरक्राफ्ट कैरियर की तस्वीर है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, प्रधानमंत्री ने कहां पर दस हजारवें जन औषधि केंद्र का उद्घाटन किया? सही आंसर है option number B, AIIMS Deoghar. AIIMS Deoghar ने प्रधानमंत्री ने दस हजारवें जन औषधि केंद्र का उद्घाटन किया। क्वेश्चन नंबर सेवन, तीन anti submarine warship INS Mahe, INS Malwa और आईएनएस मंगलूर को किस शिपयार्ड ने लॉन्च किया? सही आंसर है option number C, Cochin shipyard. Cochin shipyard ने तीन anti submarine warship INS Mahe, INS Malwa और आईएनएस मंगलोर को लॉन्च किया। क्वेश्चन नंबर एट, जोशी मठ पुनर्निर्माण योजना के लिए कितने बजट को मंजूरी दी गई? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, एक हजार छह सौ अट्ठावन करोड़। केंद्र सरकार ने जोशी मठ पुनर्निर्माण योजना के लिए एक हजार छह सौ अट्ठावन करोड़ रुपए के बजट को मंजूरी दी है। क्वेश्चन नंबर नाइन, सीनियर पुरुष राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता? सही आंसर है option number D, Punjab. Senior पुरुष राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप का खिताब पंजाब ने जीता है।
क्वेश्चन नंबर टेन, किस राज्य ने एक दिसंबर को अपना इकसठवां राज्य दिवस मनाया? सही आंसर है option number C Nagaland. Nagaland ने एक दिसंबर को अपना इकसठवां राज्य दिवस मनाया। क्वेश्चन नंबर इलेवन, केंद्र सरकार आगामी शीतकालीन सत्र में कितने नए विधेयक पेश करेगी? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी सात। केंद्र सरकार आगामी शीतकालीन सत्र में सात नए विधेयक को पेश करेगी और ग्यारह लंबित विधेयक को पेश करेगी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, रासायनिक युद्ध के सभी पीड़ितों के लिए स्मरण दिवस कब मनाया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी तीस नवंबर। हर साल तीस नवंबर को रासायनिक युद्ध से पीड़ित लोगों के स्मरण दिवस के रूप में मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, नोबेल शांति पुरस्कार विजेता हेनरी किसिंजर का सौ वर्ष की आयु में निधन हो गया, ये कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी राजनेता। नोबेल पुरस्कार विजेता हेनरी किसिंजर का सौ वर्ष की आयु में निधन हो गया, ये अमेरिका के पूर्व विदेश मंत्री थे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, फॉक्सकॉन ने भारत में कितने डॉलर के निवेश का ऐलान किया? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी डेढ़ अरब डॉलर। फॉक्सकॉन ने भारत में डेढ़ अरब डॉलर के निवेश का ऐलान किया है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी एक दिसंबर। हर साल एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है। चलिए आ जाते हैं आज के यानी 3 दिसंबर के इतिहास की ओर। सत्रह सौ बानवे में जॉर्ज वॉशिंगटन संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति चुने गए। सत्रह सौ छियानवे में बाजीराव द्वितीय को मराठा साम्राज्य का पेशवा बनाया गया। वे मराठा साम्राज्य के अंतिम पेशवा थे। अठारह सौ उनतीस में वायसराय लॉर्ड विलियम बेंटिक ने भारत में सती प्रथा पर रोक लगाई। अठारह सौ चौरासी में भारत के पहले राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद का जन्म बिहार के जीरादेही में हुआ। अठारह सौ नवासी में स्वतंत्रता आंदोलन में सबसे कम उम्र में फांसी चढ़ने वाले क्रांतिकारी खुदीराम बोस का जन्म हुआ। अठारह उन्नीस सौ पंद्रह में भूटान और अरुणाचल अरुणाचल प्रदेश में छह दशमलव पाँच की तीव्रता वाले भूकंप से एक सौ सत्तर लोगों की जान चली गई और कई घर नष्ट हो गए। उन्नीस सौ उनसठ में भारत और नेपाल ने गंडक सिंचाई और बिजली परियोजना पर एक नए समझौते पर हस्ताक्षर किए।
उन्नीस सौ सड़सठ में इंडोनेशिया के पूर्व राष्ट्रपति सुकर्णो नजरबंद किए गए। उन्नीस सौ सड़सठ में भारत का पहला rocket Rohini R H seventy five Thumba से प्रक्षेपित किया गया। सत्रह उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध शुरू होने के बाद देश में आपातकाल लागू हुआ। 1975 में लाओस ने गणतंत्र की घोषणा की। 1999 में विश्व प्रसिद्ध गिटार वादक चार्ली डी बर्ड का निधन हुआ। 2004 में भारत और पाकिस्तान 40 वर्षों के बाद मुनाबाव और खोखरपार के बीच रेल संपर्क फिर से बहाल करने के लिए सहमत हुए। 2008 में मुंबई में हुए 26 नवंबर की आतंकी घटना के बाद महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री विलास राव देशमुख ने अपने पद से त्यागपत्र दे दिया। 2011 में फ़िल्म अभिनेता देवानंद का निधन हुआ। Thank you very much. अगर आप लोग को ये वीडियो सेशन पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।